देखिए <clears throat> बात होगी लेंस की, हमको लगता है छोटे क्लासेस में था कि नहीं था ये। अब आप कहेंगे अभी तो छोटे ही हैं, नहीं हम तो वैसे ही लेंस इसके बारे में पढ़ाया गया है। तो हम जानते हैं कि हम अपने पर्पस के लिए अलग-अलग तरीके के लेंस बनाए। तो दो प्रकार के लेंस होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स, एक होता है कॉनकेव। बनाया कैसे गया होगा? अरे सिंपल सा एक सांचा बना लिया गया होगा और उसी में ग्लास को पिघला करके डाल दिया गया होगा और वो अपने आप वो शेप ले लिया होगा। तो इसमें पहला लेंस होता है Convex Lens, Convex Lens जिसका कॉर्नर का पार्ट पतला होता है और बीच का पार्ट थिक होता है, उसको कॉन्वेक्स कहते हैं। तो कॉन्वेक्स में तीन प्रकार के होते हैं। ये हो सकता है कि ये दोनों पार्ट ऐसे हों, ठीक है। ये हो सकता है कि एक पार्ट प्लेन हो और एक पार्ट कॉन्वेक्स हो, ऐसे भी हो सकता है, उल्टा भी हो सकता है ये, ठीक है। मतलब पहला वाला कॉन्वेक्स हो, दूसरा प्लेन हो। और ये हो सकता है कि एक पार्ट कॉन्वेक्स हो और दूसरा पार्ट कॉनकेव हो। ये अलग-अलग पर्पस के लिए बनाए जाते हैं। फिलहाल आपको चूंकि लेंस की स्टडी करनी है तो मेन हम Convex Lens लेके चलेंगे, ठीक है। तो पहला लेंस इस तरीके का बन सकता है ए, दूसरा ऐसे बन सकता है, तीसरा ऐसे बन सकता है। पहले लेंस को क्या कहते हैं हम? Double Convex Lens. क्या नाम है इसका? Double convex lens, double convex lens, convex lens, या इसको हम कॉन्वेक्स बाई कॉन्वेक्स भी कहते हैं, बाई कॉन्वेक्स भी कहते हैं, या हम इसको कॉन्वेक्सो कॉन्वेक्स भी कहते हैं। मैं पहले की बात कर रहा हूँ ना, बहुत सारे नाम इसके हैं, कॉन्वेक्सो कॉन्वेक्स। तो ये इस लेंस का नाम है। हम इसका नाम देखेंगे Convex Lens, ठीक है, लेकिन वो तीन तरीके से हम इसको बना सकते हैं, डबल कॉन्वेक्स, बाई कॉन्वेक्स। देखिए तो दूसरा देखिए क्या है, दूसरे टाइप का लेंस क्या है, एक पार्ट प्लेन है, दूसरा पार्ट कॉन्वेक्स है, जिसको हम प्लेनो Convex Lens कहते हैं, प्लेनो Convex Lens कहते हैं। और एक में एक कॉन्वेक्स है, दूसरा कॉनकेव है, तो चाहे इसको कॉन्वेक्सो कॉनकेव कह दीजिए या कॉनकेवो कॉन्वेक्स कह दीजिए, चूंकि हीरो कॉन्वेक्स यहाँ पर है तो पहले किसको रेस्पेक्ट देंगे, कॉन्वेक्स को, तो तीसरे को हम कहेंगे convexo, convexo concave lens, concave lens. ये द्विउत्तल लेंस है, ये समतल उत्तल लेंस है, और ये समतल अवत-, सॉरी उत्तलो अवतल लेंस है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के लेंस हैं, मतलब एक ही प्रकार के लेंस है, उसको अलग तरीके से तीन तरीके से इसको बनाया गया है, ठीक है। Concave Lens में भी वही चीज़ है कि इसमें हम इस प्रकार से लेंस बनाते हैं, बीच का पार्ट इसका पतला होता है और किनारे का पार्ट थोड़ा सा मोटा होता है। आप इसको छू करके पता कर सकते हैं, अगर Convex Lens आप देंगे तो बीच में उसका मोटा होगा, पत-, किनारे पतला होगा। इसको छुएंगे तो बीच में पतला होता है। तो ये दोनों कॉन्वेक्स पार्ट हो गए। ये भी हो सकता है कि एक पार्ट प्लेन हो और दूस-, एक प्लेन है और दूसरा पार्ट कॉन्वेक्स है, ऐसा हो सकता है, ठीक है। ये भी हो सकता है कि एक कॉनकेव है और दूसरा कॉन्वेक्स है, वो तो दोनों मतलब सेम ही होगा जाकर के ना, यानी ये ए नंबर है, ये बी नंबर है, ये सी नंबर है। तो पहले का नाम क्या है, या तो कॉनकेव कॉनकेव कहें, चाहे इसको डबल कॉन्वेक्स डबल कॉनकेव कहें, इसको डबल कॉनकेव कहें, कॉनकेव कहें, या <clears throat> बाई कॉनकेव कहें, बाई कॉनकेव कहें, या कॉनकेवो कॉनकेव कहें, जो हम लिखेंगे नहीं, बहुत लंबी स्पेलिंग उसकी है, इतना ही ठीक है, ठीक है। हम मेन कॉनकेव कहेंगे तो अपने आप हो जाएगा बाई कॉनकेव है। दूसरा क्या है, प्लेनो कॉनकेव है, प्लेनो कॉनकेव है, और तीसरा है कॉन्वेक्सो कॉनकेव है, कॉनकेवो कॉन्वेक्स, जो भी आप दें, चूंकि यहाँ पर दोनों ले सकते हैं, कॉन्वेक्सो कॉनकेव, कॉन्वेक्सो कॉनकेव, अरे ठीक है, वो ज़्यादा सम्मान न दो, ठीक है, कॉनकेवो कॉन्वेक्स को या कॉन्वेक्सो कॉनकेव को, बात वही है, ठीक है। <clears throat> अगला है Converging action of lens. Converge का मतलब क्या होता है, एक जगह मिलाना, उसको कन्वर्ज कहते हैं, ठीक है। और डाइवर्ज का मतलब क्या होता है, दूर दूर कर देना, ठीक है। देखिए पहले तो हम लेंस के बारे में बाद में बात करेंगे, थोड़ा प्रिज्म के बारे में बात कर लेते हैं। अभी हमने प्रिज्म पढ़ाया नहीं है, लेकिन बचपन से आप पढ़ते आए हैं कि प्रिज्म ऐसा कुछ होता है, ठीक है। तो प्रिज्म का एक नेचर होता है कि इसमें जो लाइट पड़ेगी वो उसके बेस की तरफ झुक जाएगी, ठीक है। अच्छा, अगर हम इस प्रिज्म को इतना कट कर दें, इतना कट कर दें तो प्रिज्म रहेगा कि नहीं रहेगा? ये, ये प्रिज्म है कि नहीं है, है कि नहीं है? मतलब लाइट जब गिरेगी तो पहले देखेंगे चोट नहीं है इसकी, चोटी नहीं है, हम नहीं कन्वर्ज होंगे, हम ऐसे मुड़ेंगे नहीं, ऐसा कहेगी। ये उसका एक छोटा सा पार्ट भी प्रिज्म है, ठीक है। क्यों ऐसा बोला हमने? देखिए अगर हम Convex Lens को लें, हम Convex Lens को लें ऐसे, ठीक है, थोड़ा बड़ा Convex Lens बना रहे हैं, और ये इसका मिडिल से इसको डिवाइड कर दिया। ज़रा ऊपर का प्रिज्म देखिए, ऐसे अगर ऊपर वाला पार्ट देखें तो छोटा सा प्रिज्म दिख रहा नहीं दिख रहा है? इसका बेस किधर की तरफ है? नीचे की तरफ। अच्छा, इतना पार्ट ले, ये भी तो प्रिज्म है, अगर पूरा देखेंगे तो प्रिज्म है एक तरीके से। इसका बेस नीचे की तरफ, नीचे वाले प्रिज्म का बेस ऊपर की तरफ है, नहीं दिख रहा है, ठीक है।
इधर। अब अगर light ray parallel to the principal axis गिरती है तो जैसा कि प्रिज्म का नेचर है, वो लाइट को आफ्टर रिफ्रैक्शन, अपवर्तन के पश्चात किधर ले जाएगी? बेस की तरफ। तो ऊपर की लाइट किधर झुक जाती है? नीचे की तरफ, और नीचे की लाइट किधर झुक जाती है? ऊपर की तरफ। यानी इस, इस लेंस ने क्या किया? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गिरने वाली लाइट को एक जगह आकर के मिला दिया। ये जो नेचर नहीं, वो हम पॉइंट के बारे में बात नहीं करें, पॉइंट का क्या नाम है, हम केवल इसकी प्रकृति देख रहे हैं, इसका नेचर जो है। तो इसने क्या किया? लाइट को एक जगह मिला दिया। इस एक्शन को क्या कहा जाता है? Converging action of lens. पहले डेफिनेशन लिखिए फिर डायग्राम लाइए। लिखिए, in convex lens, in convex lens the light ray, the light ray incident parallel to the principal axis, incident parallel to the principal axis after refraction, after refraction meet the principal axis at one point, या after refraction they converge to one point, they converge to one point, they converge to one point. This action of lens is called converging action of lens. This action of lens is called converging action of lens. ये प्रिंसिपल एक्सिस है, converging action of lens, and this lens is called converging lens. उत्तल लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के एक बिंदु पर मिलती हैं, ठीक है। लेंस के इस गुण को हम लेंस की अभिसारी क्रिया कहते हैं और इस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। समझ में आ गई बात? ये किसका नेचर होता है? अब यही आपको प्रॉपर्टी बताई जाएगी प्रिंसिपल फोकस की। तो ये पॉइंट एक्चुअली में प्रिंसिपल फोकस कहलाएगा, ठीक है। क्योंकि अभी इस पॉइंट के बारे में हमको बात नहीं करनी, इसलिए हम अभी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया कन्वर्जिंग एक्शन ऑफ लेंस, ठीक है। देखिए डाइवर्जिंग एक्शन ऑफ लेंस क्या होता है, जरा इस concave lens को देखिए। हम इसको कई टुकड़ों में बांटते हैं, ज़्यादा टुकड़े नहीं करेंगे, नीचे के दो टुकड़े करेंगे। अगर हम इस ऊपर के टुकड़े को देखें, ऐसे ऐसे बनाया है ना हमने, ऐसे थोड़ा गंदा इधर कर दे, कर दे रहे हैं, यहाँ बनाए दे रहे हैं दोबारा। अगर ऊपर का टुकड़ा देखें और इसको कंप्लीट करें ऐसे, तो प्रिज्म टाइप का लग रहा है। इसका बेस किधर तरफ है? अपवर्ड डायरेक्शन में ऊपर तरफ है। तो जो लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गिरती है तो वो किधर झुकती है? प्रिज्म के बेस की तरफ। तो ये ऊपर की ओर झुक जाएगी और ये नीचे को झुक जाती है, यानी ये इसको डाइवर्स कर देता है, ठीक है। आगे चल के आप पढ़ेंगे कन्वर्जिंग सीक्वेंस। कोई भी सीरीज ऐसी लिखी हुई है जिसकी वैल्यू एक पर्टिकुलर पॉइंट की तरफ जा रही है, उसको कन्वर्जिंग कहते हैं, और जो इन्फिनिटी की तरफ जा रही है तो वो डाइवर्जिंग होती है, ठीक है। तो अब ये लाइट इधर चली गई ना, तो ये कन्वर्जिंग एक्शन हो गया। अब आप इसको अगर देखना चाहें तो आप अगर यहाँ से देख रहे हो तो आपको क्या लगेगा, ये लाइट ऐसे जा रही है, आप टेढ़ा देख सकते हैं। ये प्रॉपर्टी फ़िलहाल किसी भी जानवर को भगवान ने नहीं दी है, इंसान को तो नहीं ही दी है, वरना सबके यहाँ देख लेता, काहे भाभी चाय बना रही रहो, देख रहे हैं ना, हमारा नमक नहीं डाले हो, जुठार दियो, मतलब सब गड़बड़ हो जाएगा ना, ठीक है। नहीं, मैं ऐसे ही बता रहा हूँ। तो अगर पीछे बढ़ाएंगे हमको क्या लगेगा, इस पॉइंट से निकलती हुई ये अपीयर होती है, ठीक है। इस पॉइंट को हम फिलहाल क्या कहेंगे, प्रिंसिपल फोकस। जब कहेंगे तब कहेंगे, अभी तो हम डाइवर्जिंग कहेंगे। तो लिखिए जा, इन कान या क्या डायग्राम बनाए हो तुम, तो हमें उसे घटिया बना दियो। लेंस को कुछ ऐसे बनाओ तो ऐसे ऐसे कुछ ऐसे, मतलब क्या स्ट्रेट बिल्कुल स्लिम ट्रिम बना दियो। लिखिए, in in concave lens, in concave lens the light ray incident parallel to the principal axis, the light ray incident parallel to the principal axis after refraction, after refraction they moves away from the principal axis, they moves away from the principal axis. हमें उससे मतलब नहीं है कि कहाँ से निकल रही क्या है, वो उससे कोई मतलब नहीं है। Moves away from the principal axis. This action of lens, this action of lens is called diverging action of lens. This action of lens is called diverging action of lens. Diverging action of lens, and this lens is called diverging lens. This lens is called diverging lens. ठीक है, तो ये दो प्रकार के लेंस हैं, डायग्राम बना लिया है ना। अब जरा समझिएगा, रब कर दें। देखिए दो प्रकार के ग्लास होते हैं, एक होता है फ्लिंट ग्लास, फ्लिंट, और एक होता है क्राउन ग्लास। ठीक है, ये दो प्रकार के हैं। जो एक लेंस होता है जो क्राउन का बनता है और एक होता है फ्लिंट का बनता है। क्राउन कौन पहनता है? जनरली भाषा में राजा पहनता है। राजा का काम क्या होता है? प्रजा को जोड़ना। कोई ऐसी बात ना कहिए कि प्रजा में तनाव हो, तो जोड़ने का काम लेंस में कौन करता है?
कॉन्वेक्स। तो क्राउन ग्लास का कौन बनता है? कॉन्वेक्स। फ्लिंट ग्लास जो फिकल्ड माइंडेड होते हैं वो क्या करते हैं, उनको प्रजा को तोड़ना है, मरो तो मरो, ठीक है। अब पता चला कि ऐसा कुछ कह देंगे कि पब्लिक, अच्छा पब्लिक को कम, पब्लिक भक्ति में चूर हो जाती है और पब्लिक भी अपना शुरू हो जाती है, वो कहें सर ध-, धड़ से जुदा, हेलो, अब पता चला जुदा, हाँ जुदा नहीं होने देंगे, पता जुदा हो गया, हाँ मैं छोड़ूँगा नहीं, फिर जुदा हो गया, पता चला। तो ये कौन करता है? जो फिकल्ड माइंडेड होते हैं। लेंस में कौन करता है भाई? राजा क्या करता है? राजा ने ऐसा कुछ माहौल बना दिया है कि प्रजा क्या हो जाए, वो थोड़ा सा दूर दूर हो जाए, जिससे हमारा फायदा हो। तो दूर दूर करने का काम कौन करता है? Flint glass. तो Concave Lens फ्लिंट ग्लास का बनता है। मैं किसी के बारे में नहीं कह रहा हूँ, मैं लेंस के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ, तो कुल मिलाकर के राजा का काम होता है सबको जोड़ना है। अगर प्रजा में कुछ असंतोष है या कुछ एक दूसरे के प्रति बात कर रहे हैं तो हमें सामने आना चाहिए और कहना चाहिए देखो भाई सभी लोग भाई बहन हैं और भाई भाई हैं और भाई बहन के रहें। <laughs> कहेंगे नहीं घुसो तुम, सब ठीक है, हमारा फ़ायदा होना चाहिए। नोट करिए इसको। देखिए जो भी हम डेफिनेशन दे रहे हैं वो थिन लेंस के लिए दिया जा रहा है, ठीक है, पहली चीज़। तो ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है, देखिए ध्यान से, ये, ये आप कह सकते हैं centre point, centre point of the lens कह सकते हैं, वही होता ही है। देखिए ये प्रिंसिपल एक्सिस है, हम बार बार प्रिंसिपल एक्सिस बोल तो रहे हैं लेकिन अभी प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है नहीं बताया हमने, ठीक है, वो बाद में बताएँगे। ये आपका मिड है, तो जब लाइट इसमें गिरती है, मान लिया इंसिडेंट लाइट हुई और लाइट एयर मीडियम में गिरी और रास्ते में ग्लास मिला, इधर भी एयर बनी, तो लाइट यहाँ पर रिफ्रैक्ट होगी थोड़ा सा और यहाँ फिर डाइवर्स हो जाएगी, मतलब डाइवर्स न कहिए, क्या कहेंगे इसको, ट्रांसमिट हो जाएगी, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन के बाद से समय जहाँ पर ये प्रिंसिपल एक्सिस को टच करती है उसको हम क्या कहते हैं, ऑप्टिकल सेंटर। तो ऑप्टिकल सेंटर की डेफिनेशन लिख लेंगे ना, हम लिखवा नहीं रहे। When light incident and on the lens, ठीक है, and, uh, emergent in the same medium, then after refraction where it touches the principal axis, that is called optical center. इसको हम ऑप्टिकल सेंटर या प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। क्या है डेफिनेशन अपने आप लिखेंगे, डायग्राम बना लीजिएगा। कॉनकेव के लिए भी अपने आप बनाइएगा, ये कॉनकेव के लिए होता है, कैसे बनेगा, ऐसे ही बनेगा। पतली देखो, बहुत पतला लेंस है तो सीधे निकाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। आप पतला लेंस बनाओ सीधे निकाल दो, कोई रिफ्लेक्शन नहीं, क्योंकि वेरी स्मॉल थिन लेंस की हम बात करेंगे, ठीक है। अदरवाइज कॉन्वेक्सो कॉनकेव प्लेनो कॉन्वेक्स में बदलता जाएगा ना, तो उससे आपको मतलब नहीं है। नोट करिए, लेंस में दो फोकस होते हैं, तो पहले आएगा फर्स्ट फोकस, फर्स्ट फोकस। अब यहाँ एक गड़बड़ है, चूंकि यहाँ पर कॉन्वेक्स और कॉनकेव दोनों के नेचर अलग-अलग हैं, वो अगड़ा तो, तो पछड़ा, वो दाएँ तो वो बाएँ, तो डेफिनेशन दोनों के अलग-अलग होंगी। तो पहले इसको समझाया जाए। देखिए Convex Lens में क्या होता है, Convex Lens में इस प्रकार से देखिए, अब आप कहेंगे जैसे कोई डेफिनेशन दी गई, ये कैसे आया, ये प्रैक्टिकल किया गया, सब कुछ साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किया और आपके सामने पेश कर दिया। आपको कंफ्यूजन है तो उन्होंने कहा आप प्रैक्टिकल करके देख लीजिएगा। तो ये प्रिंसिपल एक्सिस है, Convex_Lens में प्रिंसिपल एक्सिस पे एक ऐसा पॉइंट जिससे चलने वाली rays after refraction becomes parallel to the principal axis, जिससे चलने वाली रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती हैं, इसको हम फर्स्ट फोकस कहते हैं, ठीक है। और ऑप्टिकल सेंटर से इस फोकस की डिस्टेंस को हम फर्स्ट फोकल लेंथ कहते हैं। तो हम कॉन्वेक्स की पहले हम बात कर लेते हैं, या तो आप और करके कॉन्वेक्स कॉनकेव को मर्ज कर दीजिए, ठीक है, अदरवाइज इंग्लिश मीडियम वालों की इंग्लिश बड़ी अच्छी होती है, ठीक है, तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो ज़रा डेफिनेशन लिखिए, इन Convex_Lens लिखिए, इन Convex_Lens आप Hindi में लिख सकते हैं, उत्तल लेंस में तो समझ लीजिए पहले, मुख्य अक्ष पर वह बिंदु जिससे चलने वाली Prakash किरणें अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं, उसे हम प्रथम फोकस कहते हैं और लेंस से उसकी दूरी को प्रथम फोकस दूरी कहते हैं। In convex lens the point on the principal axis, the point on the principal axis, the point on the principal axis, the rays is the rays starting from this point, the rays starting from this point becomes parallel to the principal axis, becomes parallel to the principal axis after refraction, after refraction. The rays starting from this point becomes parallel to the, from this point, कितने कैसी तुम लिख रहे हो राइटिंग अंकल साहब, becomes parallel to the principal axis, called first focus of the lens, called first focus of the lens, first focus of the lens, and the distance of this point from optical center is called first focal length, is called first focal length. अब ये तो कॉन्वेक्स के बारे में बात हो रही है, अब जरा का-, कॉनकेव के बारे में बात करते हैं। देखिए कॉनकेव साहब क्या करते हैं, एक तो इतने टेढ़े हैं कि इनका डायग्राम भी नहीं बन पाता है। ये कॉनकेव साहब हैं, ठीक है। अब ये तो सिंपल सी बात है कि जिधर कॉन्वेक्स का फर्स्ट होगा कॉनकेव उसके अपोजिट बात करेगा। देखो ध्यान से, ये प्रिंसिपल एक्सिस हो गई। अब लाइट रे एक ऐसे पॉइंट तरफ जा रही हैं, ऐसे जा रही हैं, एक पॉइंट की तरफ जा रही हैं, मतलब ये लेंस ना होता तो ये लाइट रे जाके यहाँ मिल जाती कहीं, अगर ये लेंस ना होता, ठीक है, यानी ये रेज किस पॉइंट की तरफ प्रोसीड कर रही हैं, इस पॉइंट की तरफ जा रही हैं ना, रास्ते में कौन मिल गया, लेंस। कहाँ जा रही हो? <laughs> दादा एफ डैश तरफ जा रहे हैं, चल सीधे घर चल। इसको क्या कर दिया, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कर दिया। यानी कि concave lens के किसी एक पॉइंट की तरफ जाती अपीयर होने वाली लाइट रे, इट अपीयर्स, ये क्या लग रहा है आपको, ये लग रहा है कि इस पॉइंट पे जा रही है, becomes parallel to the principal axis after refraction. तो इसको हम क्या कहेंगे, first focus of concave lens. तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, the rays, the rays appearing to go towards a fixed point, the rays appearing to go towards a fixed point on the principal axis, on the principal axis becomes parallel to the principal axis after refraction, becomes parallel to the principal axis after refraction, called first focus of concave lens, first focus of concave lens, and distance of this point, and the distance of this point from optical center is called first focal length, is called first focal length. समझ में आई बात, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है सेकंड फोकस या प्रिंसिपल फोकस। देखिए जब आपसे कहा जाएगा focal length of the lens, तो किस फोकस की हम बात करते हैं, हम प्रिंसिपल की बात करते हैं, ठीक है। तो ये डेफिनेशन कॉन्वेक्स के लिए अलग होगी, कॉनकेव के लिए अलग होगी। पहले कॉन्वेक्स के बारे में बात करते हैं। जो भी कन्वर्जिंग वाला बनाया है वही यहाँ भी फिट हो जाएगा। क्या होता है, ये एक लेंस है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो गिरती हैं तो आफ्टर रिफ्रैक्शन ये एक पॉइंट से होकर के जाती हैं, ठीक है। इस पॉइंट को, इस एक्शन को हम कन्वर्जिंग कहते हैं, इस पॉइंट को हम प्रिंसिपल फोकस कहते हैं, और ऑप्टिकल सेंटर से इसकी दूरी जो है प्रिंसिपल फोकल लेंथ कहलाती है, ठीक है। तो अब चूँकि डेफिनेशन दोनों की अलग-अलग होगी, या तो दोनों को आप कंबाइन कर दीजिए। जैसे आप इसमें क्या करेंगे, light ray parallel to the principal axis, after refraction it meets the principal axis at point, at one point, or it appears to coming from a point. तो दोनों की डेफिनेशन अलग-अलग होगी। तो बेहतर ये होगा कि आप अलग-अलग डेफिनेशन लिखिए। लिखो जरा, इन Convex Lens, अलग-अलग डेफिनेशन लिखिए। In convex lens the light ray, the light rays travelling parallel to the principal axis, travelling parallel to the principal axis After refraction, after refraction, after refraction they meet the principal axis at one point. The meet the principal axis at one point, meet the axis at one point. This point is called, this point is called second focus or principal focus of lens. This point is called second focus or principal focus of lens, and the distance of this point, and the distance of this point from the optical center is called second focal length or principal focal length. ठीक है, उत्तल लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के एक बिंदु पर मिलती हैं। इस बिंदु को मुख्य फोकस कहते हैं और या द्वितीय फोकस कहते हैं। इसकी दूरी को हम मुख्य फोकस दूरी कहते हैं। अब बताओ ये फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी निगेटिव होगी? डायग्राम के हिसाब से पॉजिटिव होगी, यानी कॉन्वेक्स की हमेशा फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है। हमसे फोकस की बात करेंगे तो फर्स्ट फोकस की बात नहीं करेंगे, वो प्रिंसिपल फोकस की बात करेंगे। ठीक है, अब जरा कॉनकेव के बारे में बात कर लेते हैं। कॉनकेव में क्या हो रहा है, ये concave lens है, अभी बना चुके डायग्राम वही वाला है। अब आप दोबारा बनाइए ना, लिखिएगा आप कृपया पीछे वाले टॉपिक में देखें। ये concave lens है, कुछ ज़्यादा हेल्दी हो गया है, ठीक है। इसमें जो लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गिरती है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन प्रिंसिपल एक्सिस से दूर भाग जाती है ऐसे, ठीक है, और पीछे बढ़ाने पर ये एक पॉइंट से निकलती हुई अपीयर होती है, ये ऐसे लगती है, ये लगता है इस पॉइंट से होकर के निकल रही है, ठीक है भाई। अगर यहाँ आप बैठे हैं अपनी आँख लिए ऐसे, आँख होती है ऐसे, ये आँख है, तो आप ऐसे थोड़ी देख पाओगे टेढ़े कि लाइट ऐसे गई और ऐसे घूम गई, तो आपको क्या लग रहा है इस पॉइंट से लाइट निकल रही है। तो इस पॉइंट को हम प्रिंसिपल फोकस कहते हैं और ऑप्टिकल सेंटर से इसकी डिस्टेंस को हम सेकेंड फोकल लेंथ कहते हैं। डेफिनेशन लिखिएगा, इन concave lens. बेहतर होगा कि डेफिनेशन आप जब भी पूछी जाए तो कॉन्वेक्स और कॉनकेव के अलग-अलग लिखें, और आपको अगर पक्का हो कि इंग्लिश में दिक्कत नहीं होगी, जो कि आपको पक्का रहता है, ठीक है। अभी एक क्वेश्चन आया था उसमें वेर लगा होता है, if where, तो आप वो, वो नाम के साथ कैसे लग गया, उनको नहीं मालूम। जैसे होता है यदि मैं प्रधानमंत्री होता, if I were the prime minister होता, लेकिन अब उनको कौन बताए। और, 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 और वो जब पैदा हुए थे तो वो मॉम बोले थे, बेटा ये नोज आईज ये सिखाया जाता है, हम लोगों को नाक बताया गया या नाक या आँख, और उनको नोज है।
हैं? एक ही चीज़ थोड़ी होती है, नाक अलग होती, नोज अलग होती है। हाँ भले ही जो पढ़ लेते हैं। हैं? वो तुम्हारी मम्मी वहाँ नहीं थी ना, इधर पढ़ो करके, इधर आओ, अपनी बात करो, तुम लोग क्या सिखाया गया उसके बारे में बात नहीं। लिखिए इन concave lens, लिखिए in concave lens the light ray incident parallel to the principal axis, incident parallel to the principal axis after refraction. In concave lens the light ray incident parallel to the principal axis after refraction, it appears to come from a point on the principal axis. ऐसा लग रहा है ना यहाँ से निकल रही। अब ये हम नहीं कहेंगे कि दूर भाग गई फिर वहाँ हमारी आंख रखी हुई थी हमने उसको देखा। It appears to come from a point on the principal axis. This point is called principal focus और second focus. This point is called principal focus और second focus, and the distance of this point from the optical center is called principal focal length. Principal focal length. ठीक है, अब बताइए इसकी फोकल लेंथ निगेटिव या पॉजिटिव? निगेटिव। इधर आप नाप रहे हैं उल्टा तो निगेटिव हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट है फोकल प्लेन। एक और आता है focal plane. Focal plane, focus तल कहते हैं इसको। ठीक है, फोकल प्लेन क्या होता है देखिए ध्यान से, कुछ नहीं है इसमें। एक प्लेन लीजिए, ये प्लेन है एक पर्दा, और इसको परपेंडिकुलर टू the axis ऐसे रख दीजिएगा। ठीक है, कहाँ पे? फोकस से होकर पास हो, यानी ऐसा एक प्लेन हमने ऐसे रख दिया यहाँ पर। ये प्लेन कैसा है? ये फोकल प्लेन है। ये प्लेन कैसा है? ये फोकल प्लेन है। प्लेन ऐसा है, पर्दा ऐसा है, लेकिन रखा ऐसे गया इसलिए आपको दिख ये रहा है। ठीक है, तो लिखिएगा focal plane, the plane passing through the focus, the plane passing through the focus and perpendicular to the and the perpendicular to the principal axis is called focal plane, is called focal plane, is called focal plane. तो ये lenses के बारे में कुछ जानकारियां हैं। रेडियस ऑफ कर्वेचर भी इसमें आना चाहिए, हमने नहीं लिखवाया। ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर लिखवाना चाहें तो लिख सकते हैं कि भाई ये, ये जो लेंस बनाए गए हैं कहाँ से बनाए गए हैं, दो स्फेयर से काट के बनाए गए हैं ना, तो उन स्फेयर के सेंटर्स को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर कहेंगे और उन स्फेयर की रेडियस को हम रेडियस ऑफ कर्वेचर कहेंगे। भाई सिंपल सी बात है, देखिए जब ये लेंस बनाया गया होगा तो जैसे ये लेंस, ये वाला पार्ट बनाया गया तो एक एक मिनट इसको ज़रा रब करके बताया जाए, हम लिखवा नहीं रहे हैं उसको, अगर कभी आ जाता है तो आप अपनी भाषा में बना के लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे आपसे सेंटर ऑफ कर्वेचर, उसमें आपने पढ़ा होगा मिरर वगैरह में। भाई देखिए होता क्या है कि हमने क्या किया, दो ऐसे स्फेयर हमने लिए, ऐसे दो स्फेयर, यानी कांच इस, इस तरीके से पिघला दिया, और पिघला करके क्या किया, इतना पार्ट हमने काट के अलग कर दिया, तो ये लेंस बन गया आपका Convex Lens. तो जब इधर का स्फेयर हमने लिया होगा तो इसका सेंटर इधर रहा होगा और इधर के स्फेयर का सेंटर इधर रहा होगा, तो ये क्या हो गए, सेंटर ऑफ स्फेयर, और रेडियस क्या हो गई, रेडियस ऑफ स्फेयर। और अगर इनको मिला दिया तो इसी को हम क्या कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। ये अपने आप लिख सकते हैं। ये दोनों रेडियस सेम भी हो सकते हैं और अपोजिट भी हो सकते हैं। अब आप कहेंगे अच्छा ऐसे पहले पिघलाएँगे फिर उसको काटेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। हमारे पास अलग-अलग सांचे बने हुए हैं, जैसे गुजिया बनाई जाती है, मम्मी बनाती होंगी, आप तो बनी बनाई आ जाती हैं। क्या रेट है, पाँच सौ रुपये किलो, आधा किलो देना, ठीक है, आधा किलो देना क्योंकि सबको तो शुगर होती है तो आधा किलो देना। और यहाँ पता था सुबह शाम दोपहर पाँच पाँच छः छः गुजिया खाए वाला आधा किलो कहाँ से लाएगा, ठीक है। तो गुजिया का सांचा एक होता है ऐसे ही, लेंस टाइप का ऐसे होता है। तो ऐसे सांचा बना दिया हमने, उस सांचे पे हमने डाल दिया कांच पिघला करके, और अपने आप वो जब, जब ठंडा हुआ तो अपने आप उसने लेंस का फॉर्मेट बना दिया, ठीक है। सबसे पहले लेंस किसने बनाया था? बनाया तो किसी ने होगा, लेकिन यूज़ किया था टेलीस्कोप में मिस्टर गैलीलियो साहब ने। क्यों किया था? आप जानते हैं गैलीलियो साहब जब कोई भी नेचर के बारे में बात करते थे तो उनकी बात को अपोज किया जाता था, अपोज्ड बाय क्रिश्चियंस, जो पादरी लोग होते थे, ठीक है। पादरी जो कहते थे वही सही माना जाता था। तो एक बार उन्होंने कहा कि भाई वो सैटेलाइट होते हैं, जैसे अर्थ का सैटेलाइट है वैसे सबके सैटेलाइट है। पादरियों ने कहा यहाँ तक तो बात सही थी कि अर्थ घूमती है, यहाँ तक तो बात सही थी कि दो पार्टिकल एक साथ गिरेंगे तो दो अलग-अलग मास के पार्टिकल। अब सैटेलाइट भी तुमको दिखने लगे, तुम्हें आँखें हो गई बिल्कुल वहाँ, किसकी अच्छी ऐसी आँखें, मतलब कोई उल्लू की आँखें तुम्हारे रात में दिखाई पड़ता है। तो उसको घर में नज़रबंद कर दिया गया। तो उसने भी घर में मिल करके बैठ करके जितने भी उसके कांच वाँच के बर्तन वर्तन रगड़ पकड़ करके बड़ा सा लेंस बनाया और टेलीस्कोप बनाया और पादरियों को दिखाया कि देखो। पादरी गए, देखा, बोले टेलीस्कोप, अरे वाह सही, हाँ दिख रहा है, सैटेलाइट होते हैं। एक मिनट भाई, बातें बाद में क्या करिए। उन्होंने कहा सैटेलाइट होते हैं, दिख रहे हैं, लेकिन नहीं होते मतलब नहीं होते। अब इसे पैक करो और पैक करके अंदर रखो, किसी को दिखाना नहीं हो, दिखाया तो तुम्हारी ऐसी की तैसी। अभी कुछ साल पहले, हमको दो हज़ार नौ में ईयर नहीं याद है, अभी उस सैटेलाइट के पाँच सौ, शायद कितने साल पूरे हुए हैं, चार सौ साल पूरे हुए हैं। तो जो वेटिकन सिटी है उन्होंने गैलीलो का अवार्ड दिया है, मैन ऑफ फेथ, विश्वसनीय व्यक्ति, अविश्वसनीय व्यक्ति, वो उसके पलीता लगाते गए जब तक वो जिंदा रहा बेचारा, ठीक है।
कौन? नहीं, अब फिर वो अवार्ड की बात नहीं है, फिलहाल नाम तो ऐसा रहा, गैलीलियो प्रोफेसर था बायोफिजिक्स का, ठीक है। तो ये गैलीलियो साहब ने पहला टेलीस्कोप बनाया था और इस्तेमाल टेलीस्कोप को किसने किया? अमेरिका ने बढ़िया इस्तेमाल किया टेलीस्कोप का। उन्होंने क्या किया, दो शहरों के बीच में एक टेलीस्कोप लगा दिया, दो शहरों के बीच में, जैसे मैं एक लखनऊ में लगा दूँ, एक कानपुर में लगा दूँ, ठीक है। अब उसमें क्या होता था कि मोबाइल जो होता था उसमें से फोटो नहीं जाती थी, बातचीत होती थी। तो अब आपने वहाँ बुक कर लिया कि भाई हमको अपनी चाची से बात करना है, मतलब जो भी चाची हो आपकी हो आप जाने, चाची से बात करनी है। अब उधर चाची ने अपॉइंटमेंट बुक कर लिया, अब पाँच सौ रुपया चाची दे, पाँच सौ रुपया तुम दो। अब चाची उधर खड़ी, तुम इधर खड़े हो, यानी कि दोनों की फ़ोटो एक दूसरे के सामने है और मोबाइल से बात करिए, ठीक। अब तो अब सिस्टम चेंज हो गया होगा, चला गया होगा, तो समझ में आ गया ना ये सब। अब इसके बाद क्लास होगी लेंस मेकर्स फार्मूला, क्योंकि हमको लेंस अलग-अलग पर्पज़ के लिए बनाना होता है, तो अब कैसे बनाएंगे, क्या बनाएंगे, इसके बारे में बात बात करेंगे, ठीक।